हेलो डियर इस्ट्वेंट आज कक्षा बारह का मैं आपके विश्प्रत्यावर्ति धारा का जो टॉपिक लाया हूँ उसका नाम है जब परपत्मत प्रत्रोज आर बदहरता सी दौनों स्रेडिक्रम में हूँ एनि भैन सर्किट कंटेंज एज रेश्टेंस आर एंड केपस्ट इन सी बोत इन सीरीज आनि दौनों स्रेडिक्रम में जुड़े हूँ तब क्या फार्मूला निकल के आता है एनि इसके प्रतवादा का इनकी वीश का रांतर फाई हो तो दौनों का हम डेरिवेशन निकाल के देंगे आपको बहुत अच्छा कोशन यह है देखिए सब सब प अब कोई पिरशन हो वो असानी से हलो जाता है प्रत्रोध आर वस धार्टासी दौनों कैसे हैं श्रेडिक्रम में हैं 58 श्रेडिक्रम के माव में स्रेड़ी किरम में जोडते हुए यह हमने प्रत्यावर्ती धारा सिरों से जोड़ दिया है यह तो है R और यह क्या है C देखो R के सिरों के बीच विवानतर BR यह यहां बिंदू मालिया और यहां बिंदू मालिया संधारत्र यह धारता C के शिरों के बीच C के शिरों के बीच विवांतर BC BC यह देखो और प्रत्यावर्ती बोल्टेज की समीकड़ V वरावर V0 शायन उमेगा T क्या लेंग्वेज लिखेंगे कि माना प्रत्रोद आर बा धारता C को स्रेडी क्रम में जोड़ते हुए प्रत्यावर्ती धारा शिरों से जोड़ा गया है लिख लो सब से पहले लेंग्वेज लिख लो देखो माना प्रत्रोद आर बा धारता C को स्रेडी क्रम मैं जोड़ते हुए किस से जोड़ा गया है प्रत्यावर्ती धारा शिरों से जोड़ा गया है देखो एक चित्रोद बनाएंगे देखिए बी आर बी आर क्या है? प्रत्रोद आर के सिरों के बीच विववांतर और धारा आई ये समान कला में होते हैं धारता सी के सिरों के बीच विववांतर बी सी ये धारा आई से कला में 90 डिग्री पशगामी होता है और जब प्रेरकत हो तो प्रेरकत के सिरों के बीच विववांतर बी आल धारा आई से 90 डिग्री पशगामी होता है और ये कैसा होता है? वो अग्रगामी होता है और ये कैसा होता है पश्चगामी ये ये बना लो एनि कि प्रेर कतो हो तो बिवानतर अग्रगामी और अगर धरता हो तो बिवानतर पश्चगामी यानि धारता के सिरों के बीच विवांतर B, C, पशगामी, पिरेरकर तो L के सिरों के बीच विवांतर अग्रगामी होता है देखो ये 5 है, इनके बीच कलांतर 5 हो तब और इनका पढ़णाई विवांतर क्या है? B अब क्या लेंगुज लिखेंगे? प्रत्रोद R के सिरों के बीच विवांतर B, R, तखा धारा आई समान कला में है एवं धारता C के सिरों के बीच विवांतर B, C, कला में धारा आई से 90 डिगरी पशगामी है देखके लिख दिया, देखो प्रत्रोद R के सिरों ब्यवांतर प्रत्रोद R के सिरों के बीच ब्यवांतर क्या है? B, R, बाधारा आई समान कला में है एवं धारता C, के सिरों के बीच विवांतर B, C B, C धारा आई से कला में 90 डिगरी कैसा है? पशगामी पशगामी है या होगा या है लिख दो पशगामी है इनका पशगामी विवांतर कितना माना गया है? देखो V पशगामी चित्र देखे लिखते हैं ये पशगामी विवांतर B हो तब पढ़ामी विवांतर B हो तब देखो B स्कौाइर बरावर ये क्या है कल ये क्या है आधार और ये लंब एनि कल का वर्ग बरावर आधार का वर्ग और पिलस लंब का वर्ग ये हम पहले पढ़ चुके हैं परन्तू B आर बरावर क्या होता है I R और यहां B C है ये ये क्या है B C देखो C के सिरुद विवांतर B C और B C बरावर I X C और V L बरावर क्या होता I X L ये वैलू लगा दो अतहा B स्कौाइर बरावर देखो ये वैलू लगाएंगे तो I स्कौाइर R स्कौाइर पिलस I स्कौाइर और X C स्कौाइर ये I स्कौाइर कॉमल ले लो R स्कौाइर पिलस X C स्कौाइर B स्कौाइर अपोन I स्कौाइर बरावर R स्कौाइर पिलस एकसी स्क्वाइर और वी अपॉन आई बी अपॉन आई वराइवर क्या हो सकता है आर स्क्वाइर पिलस एकसी स्क्वाइर अब देखिए आगे आजाओ यह जो अनुपात है अनुपात बी अपॉन आई देखो ओम के नियम से अतुला करें तो बी अपॉन आई क्या होगा बी अपॉन आई प्रत्रोद होगा लेकिन यह यह बी अपॉन आई को प्रत्रोद नहीं कह सकते क्यों नहीं कह सकते क्योंकि यह प्रत्रोद आर और धारता सी दो है तो अनुपात भी अपॉनाई को प्रत्रोध न कहकर परपत की प्रत्वादा कहते है ये लेंग्विज लिखनी है कि अनुपात भी अपॉनाई प्रपत का प्रवावी प्रत्रोध है कैसे है उम की नियम से तुलना करें भी वरावरा यार होता है परभावी प्रत्रोध है अतहा इसे देखो और लिख दो चूंकी चूंकी यह है किस किस के कारण है प्रत्रोध आर बधारता सी दोनों के कारण है प्रत्रोध आर बधारता सी दोनों के कारण है प्रत्रोध न कहकर परपथ की प्रत्रोध जैड कहते हैं यह लेंग्विज लिखनी होती है एन्यानुपाद बियप आई प्रत्रोध का प्रत्रोध है चूंकी यह प्रत्रोध आर बधारता सी दोनों के कारण है तासे प्रत्रोध न कहकर परपथ की प्रत्रोध हा जैड कहते हैं यह अब क्या हो जाएगा यह जैड बरावर देखो ऑल्र स्क्वाइर पिलस एकस इसक्वाइर यह डेईरिविसन आगे है एकस इ वरावर वन अपॉन उमेगा सी हम पहले पढ़ चुकी है उमेगा वरावर टू पाई है भी पढ़ चुकी है यह तब लगाएंगे जब आगे पूँचा जाए और वैसे तो यहीं टेक परयापत है अब देखो इनके बीच कलांतर क्या है फाई यह देख लो इद इनके बीच कलांतर फाई हो तब तब देखो 10 10 फाई बरावर क्या होता है लम बटा आधार लम क्या है वी सी आधार क्या है वी आर एनि की बी सी अपॉन बी आर बी सी देखो क्या है आई एकसी और बी आर क्या है आई आर एनि की आई एकसी अपॉन आई आर आई से आई कट गया तो 10 फाई इकल टू एकसी अपॉन आर यह आगे और लिख देता हूँ, 5 is equal to 10 inverse, xc की value लगा दें, अगर 1 upon omega c, तो क्या सकता है, 1 upon omega c r, ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन ये ठीक लग रहा है, यहीं तक छोड़ देंगे, ये complete हो गया, अच्छा, एक बार फिर समझे लो, क्या था, सबसे पहले, language, यहीं चित्र को देखा, और वो heading देखा, चित्र बने गया, फिर चित्र को देखे, language लिख डाली, बहुत सरल, देखो, प्रत्रोधा, धारता, सी, स्रेडी करम में हैं, इनके बीच विवांतर, यहीं प्रत्रोध के बीच विवांतर, भीसी, धारता के विवांतर, भीसी, और यह प्रत्रोधी बोल्टेज की समीकर दे रखिए, यह देखो, यह कहां से आगया, यह हमें बोछ सिंगल वाले याद होंगे, तो फिर बहुत जल्दी जल्दी होता चला जाएगा, देखो, यह लिख दिया हमने, बहुत सरल, बहुत अच्छा derivation है, इसके बाद LCR, LCR, यह सब कराएंगे, डवल डवल वाले, तीन है, एक ऐसा है, जिसमें तीनों हो, LCR, और तीन सिंगल सिंगल वाले हैं, केवल प्रत्रोध, केवल धारता, केवल प्रेर करत्त, तो बहुत अच्छे derivation यह है, और इसको तयार करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में अगला लेके आत हैं, ओके, ठीके